Hello and welcome to NewsClick. नमस्कार, मैं परंजॉय गुहा ठाकुरता बोल रहा हूँ। आज मेरा साथ न्यूज क्लिक का स्टूडियो में PAWAN VERMA, राष्ट्रदूत थे, लेखक हैं, भूतपूर्व राज्यसभा का सांसद है और कुछ दिन पहले तक उन्होंने जनता दल यूनाइटेड के प्रवक्ता थे और फिर उनको जनता दल यूनाइटेड से
राष्ट्रीय महासचिव थे,
राष्ट्रीय महासचिव। और ठीक है, बिहार के मुख्यमंत्री नीतीश कुमार जी आपने पार्टी से हटा दिया, यू वर एक्सपेल्ड। ठीक है, वो बाद में आएंगे, पहले थोड़ा इतिहास में चले जाते हैं। आप जानते हैं नीतीश कुमार का इतिहास, आप बाकी लोगों से सात साल उनके साथ आपने काम किया, आपने भूटान के राष्ट्रदूत के पद से त्याग पत्र देने के बाद आप नीतीश कुमार जी का सलाहकार बन गए और कैबिनेट रैंकिंग मिनिस्टर।
त्याग पत्र दिया।
मगर उस दो कदम पीछे हट जाइए, नीतीश कुमार जी जनता दल में थे चौरानवे तक, फिर समता पार्टी, उस समय लालू प्रसाद उनके साथ थे। फिर आप जानते हैं कि उन्नीस सौ पचानवे का बिहार का विधानसभा चुनाव में एकदम भारतीय जनता पार्टी के खिलाफ उन्होंने थे। फिर उन्होंने लालू प्रसाद यादव को छोड़ दिया और भारतीय जनता पार्टी के पास चले गए। तो फिर ATAL BIHARI BAJPAI जी का सरकार में उन्होंने दस साल रहा, दस साल के आसपास भारतीय रेल मंत्री थे, उस समय गोधरा कांड भी हुई थी। फिर उसके बाद उन्होंने, आप जानते हैं, दो हज़ार पाँच में मुख्यमंत्री बना बिहार का, एक हफ्ता रहा, फिर पाँच साल रहा। फिर आप ये भी जानते हैं, फिर वापस चले गए लालू प्रसाद यादव जी से और फिर वापस चले गए BJP. एक तरह से नीतीश जी का राजनीति क्या कहें, सुविधावादी राजनीति कहें, अंग्रेजी में अपॉर्चुनिस्टिक टू द कोर, और आप उनके साथ रहे, आपको पता नहीं था इस तरह सा व्यक्ति है कि आज यहाँ पे रहेंगे, कल और कहीं रहेंगे, विचारधारा क्या है उनकी, किसके साथ रहेंगे। So how do you evaluate Nitish Kumar as a politician?
देखिए, बात यह है कि कुछ समय लगा मुझे भी समझने में कि अब जहां पर वो हैं, अब विचारधारा से उनका कुछ लेना देना नहीं है। उनके लिए तात्कालिक राजनीतिक फायदा, इमीडिएट पॉलिटिकल गेन एक ही लक्ष्य रह गया है। पर यह बात इतनी स्पष्ट नहीं थी जब मैंने 2013 में उनको ज्वाइन किया।
आपको सात साल लगा।
मैं बता रहा हूं आपको, उसके पहले उन्होंने कहा कि बिहार के हित के लिए जिस तरह से कुशासन लालू प्रसाद यादव का चल रहा था, उसके लिए BJP से हाथ जोड़ना जरूरी था, हाथ मिलाना जरूरी था, जिसमें लालू प्रसाद यादव के 15 साल के कुशासन को हटा सके। विचारधारा का इस्तेमाल किया। उसके बाद वो BJP के साथ जब आए आ, सत्ता में, तब उन्होंने कहा कि सांप्रदायिकता से लेकर तीन विषय को लेकर तीन विषय यानी मंदिर, 370 और यूनिफॉर्म सिविल कोड, वो बीच में आड़े नहीं आएंगे, हम BJP के साथ हैं। और उनका कहना था कि BJP ATAL BIHARI BAJPAI के नेतृत्व के it's a different kind of party and so we can accommodate with it. उसके बाद जब नरेंद्र मोदी जी आए, और यहीं से मैं समझता हूं उनका विचारधारा के आधार पर वैचारिक पतन शुरू हुआ। उन्होंने कहा कि नरेंद्र मोदी जैसे व्यक्ति अगर BJP का नेतृत्व करेंगे then BJP is finished, the nation is finished. बल्कि उन्होंने सार्वजनिक रूप से कहा कि नरेंद्र मोदी हिटलर है और BJP फासिस्ट है। और हम उस वक्त, मैं तभी उनके साथ मैं जुड़ा था, हमने उस वक्त नरेंद्र मोदी का पुरजोर विरोध किया जब वो प्रधानमंत्री बने, और नीतीश जी उसके सबसे आगे थे। उसके बाद उन्होंने गठबंधन लालू प्रसाद यादव और कांग्रेस के साथ बना करके BJP को परास्त किया, उसी के चलते कि हमको नरेंद्र मोदी का विरोध करना है। अब जाकर के जब उन्होंने फिर से BJP, वही BJP जिसका नेतृत्व नरेंद्र मोदी कर रहे हैं, उसके साथ जब हाथ मिलाया, तब से मुझे लगने लगा कि NITISH KUMAR विचारधारा के नहीं हैं, पर विचारधारा का इस्तेमाल करते हैं केवल उसे जरिया बनाने सत्ता के लिए। He uses ideology not for the sake of the pursuit of ideology, but to use ideology for the pursuit of power.
ठीक। पवन जी, आपको तो काफ़ी समय लगा, मैं कहूँगा सात साल लग गया कि NITISH KUMAR जी का असली जो चरित्र है, असली चेहरा है समझने में, फिर भी ठीक है, मैं मान लिया आपके बात। ये क्या हुआ अचानक? ये जो आपका लेख अगर कोई भी पढ़े, आप टाइम्स ऑफ इंडिया जैसे अखबार में लिखते हैं, एशियन एज और बहुत सारे पत्रिका में आपका लेख छपते हैं, आप बहुत सारे किताब भी लिखे हैं अलग अलग विषय के ऊपर, गालिब से शुरू करके आपका ये चाणक्य का विचारधारा से बहुत कुछ आपने आदि शंकराचार्य, गुलजार का कविताएं, भारतवर्ष का मध्य वर्ग, बहुत सारे किताब आपने लिखे। मे, मेरा लिस्ट में तो आठ आठ किताब है, फिर भी चौबीस है।
वैसे 24 हैं।
देखिए, आपको ऑनररी डॉक्टरल डिग्री भी मिल गया आपका यूनिवर्सिटी ऑफ इंडियानापोलिस में। आपने, मैं एक साथ आपके साथ वो क्या कहते हैं सेंट स्टीफेंस कॉलेज में हमने पढ़ा, आपने इंडियन फॉरेन सर्विस का 1976 बैच है। तो हमें समझ में नहीं आ रहा है कि आप जैसे बुद्धिजीवी एक व्यक्ति है, आपका अलग अलग एक्सपीरियंसेस है, आप भारतवर्ष क्यों अलग अलग जगह में आपने काम किया, आपने मिनिस्टर ऑफ एक्सटर्नल अफेयर्स में भी आपने बहुत जगह में आपने काम किया। ऐसे एक व्यक्ति जो भारतवर्ष के राजनीति में एकदम आपने जैसा कहा विचारधारा उनके लिए कुछ नहीं है, सिर्फ सत्य में रहना ही उनका एक ही लक्ष्य है। मैं दोबारा घूम फिर के आ रहा हूँ, इतना समय लगा आपको समझने में?
क्योंकि मैं शुरू में जब मैंने नीतीश जी को ज्वाइन किया, मुझे लगता था कि विचारधारा पर उन्होंने मेरे साथ बातचीत में और उसकी पृष्ठभूमि बनाने पर इतना जोर दिया कि मैं समझा कि एक पर्सनल इंटेग्रिटी, यानी साफ सुथरा चेहरा और विचारधारा से जुड़े इंसान जिनके अंदर वो क्षमता थी, पोटेंशियल था कि वो राष्ट्रीय स्तर पर देश का नेतृत्व कर सकें, मैंने ऐसे व्यक्ति के स-, को, के साथ अपने को जोड़ा था। 2017 में मुझे लगा कि साढ़े तीन साल तक, यानी 2013 से लेके 2017 तक BJP को और नरेंद्र मोदी को हर मौके पर, हर अवसर पर, हर विषय पर इस तरह आलोचना करने वाला व्यक्ति यहां तक कह दिया कि मैं मिट्टी में मिल जाऊंगा पर BJP और नरेंद्र मोदी का हाथ नहीं थामूंगा। ऐसा व्यक्ति BJP के साथ एक आयक कई चंद घंटों में पलट करके फिर से जुड़ जाए, तब से मेरे मन में ये लगने लगा कि इनके लिए विचारधारा एक खिलौना है। और मैंने उनसे बात की, उस वक्त भी बात की, और तब से मेरे मन में ऐसा जरूर रहा कि नीतीश जी सत्ता के लिए कोई भी समझौता करने को तैयार है।
आपने ये कहा,
और उसके बाद अब तक आकर के ये मामला अब बिल्कुल स्पष्ट हो गया, और इसलिए इसका कारण भी ये है कि मुझे पार्टी से निष्कासित।
नहीं नहीं, एक एक चीज आपको भी, आपको ये भी आप मान रहे हैं कि आपको भी अगर आप you look into yourself, अगर आप खुद देखेंगे तो आपको भी मानना पड़ेगा कि आपके बहुत समय लग गया इस व्यक्ति के असली चेहरा।
मैं, मैं मानता हूं, मैं मानता हूं कि मुझे वक्त लगा, क्योंकि नीतीश जी के ऑपरेट करने का तरीका कुछ ऐसा है कि अपने हर निर्णय के पीछे वो अपनी ही विचारधारा नहीं, रणनीति और विचारधारा को मिला करके वो देते हैं।
अच्छा ठीक है,
jayaprakash narayan का नाम, Mahatma Gandhi का नाम, Ram Manohar Lohia का नाम, तो उसको लेकर के मुझे भी वक्त लगा। पर 2017 के बाद जिस तरह से उन्होंने तब एक तरह से उनको कहा जाता है पलटी मारी, तब से मेरा मोहभंग शुरू हो गया था। और कई बातों पर मैंने बात की, आपको आश्चर्य होगा, आश्चर्य होगा कि वो BJP के भी नहीं होके रहे।
एक मिनट, हम आएंगे एक बार। आपका डिस्प्ले पिक्चर में मैंने भी मोहनदास करमचंद गांधी का तस्वीर देखा। नहीं, हम ये चले आते हैं, आप तो सीधा कहा आज नहीं, ये जो नागरिकता कानून है सीएए, जो संशोधन किया, citizenship amendment act, Bharatiya Janata party कह रहे कि ये मुसलमान के ऊपर कोई असर नहीं पड़ेगा, आप ये मानने के लिए तैयार नहीं है। और बहुत सारे हैं, क्यों ये सिर्फ ये तीन देश है, पाकिस्तान, बांग्लादेश, अफगानिस्तान, और देश क्यों नहीं, श्रीलंका क्यों नहीं, म्यांमार क्यों नहीं? और आप उसी समय ने कहा कि हाँ ये होना नहीं चाहिए। NITISH KUMAR भी कह रहे कि नहीं, जिस तरह से आप जो पंजीकरण करने चाहते हैं NRC, national register of citizen, NPR, ये भी इस तरह से नहीं करना चाहिए। तो फर्क क्या है? NITISH KUMAR भी कुछ आज प्रश्न चिन्ह तोल रहे कि इस तरह से सीएए और एनआरसी को लागू नहीं करना चाहिए, एनपीआर को लागू नहीं चाहिए। तो, तो विवाद कहाँ पे?
मैं बताता हूं विवाद कहां से शुरू हुआ। और जो बाकी वो उस बात से अपने थोड़ा बहुत हट करके ऐसा दिखा रहे हैं कि वो कोई समझौता कर सकते हैं एनपीआर और एनआरसी के मामले में, ये एक अ, अ, सुविधाजनक एक रणनीति है। जब उन्होंने देशव्यापी प्रतिक्रिया देखी सीएए और एनआरसी के खिलाफ, सीएए का समर्थन जब वो कर रहे थे,
इनका जो सांसद है वो तो वोट किया लोकसभा में, राज्यसभा में।
हाँ, मैं तो उस वक्त मैंने उनसे बात की, मैंने कहा कि आदरणीय नीतीश जी, ये असंवैधानिक है, अलोकतांत्रिक है, डिस्क्रिमिनेटरी है, समाज में स्थिरता और सौहार्द के खिलाफ है, हमारे पार्टी के संविधान के खिलाफ है, आपकी अपनी विचारधारा के खिलाफ है कि धर्म और मजहब के आधार पर नागरिकता में डिस्क्रिमिनेट या फर्क करना ये हमारे हर तरह के विचारधारा से अलग है, हम नहीं कर सकते। ऐसा मैंने उनसे कहा।
उन्होंने मेरी बात नजरअंदाज कर दी और पार्टी ने लोकसभा में इस बिल का समर्थन किया। जब राज्यसभा में आया,
उस समय तो आप तो सांसद तो नहीं थे,
नहीं, मैं नहीं था, पर इसलिए पर क्योंकि मैं राष्ट्रीय महासचिव था और क्योंकि मेरे इसमें स्ट्रॉन्ग व्यूज थे, मैंने उनसे बात की, उन्होंने नजरअंदाज किया। जब राज्यसभा में बिल आई तब मैंने एक पब्लिक ट्वीट के जरिए उनसे कहा कि इस मामले पर कृपया पुनर्विचार कीजिए और हमें इसका समर्थन।
और उनका जवाब भी आपने सुना कि ये सब ट्वीट क्या है, और आपने अंदर का खबर जो व्यक्तिगत तरीका से जो गोपन एक बातचीत होता है वो आप सार्वजनिक एक सब
वो तो वो वो तो जी जी मैं अगर आप उसकी क्रोनोलॉजी समझ लें, जो उसका समय सीक्वेंस है, तो आपके लिए बात क्लियर हो जाएगी। मैंने पब्लिक ट्वीट उनसे पुनर्विचार के लिए क्यों की? वो इसलिए की कि जब मैंने उनसे निजी स्तर पर बातचीत की तो मेरे बातचीत और राय और मशवरा के बावजूद उन्होंने मेरी बात को नजरअंदाज कर दिया। जब राज्यसभा में आया तो आए एक और अवसर आया कि शायद इस पर वो फिर से सोच ले, इसलिए मैंने सार्वजनिक रूप से ट्वीट करके उनसे कहा,
you were very charitable towards him. आप वो लंबा जो अंग्रेजी में कहता है you gave him a long rope.
I try to persuade him to see reason in terms of what is good for the party and for the country.
और आप राष्ट्रीय प्रवक्ता होने के बावजूद भी आपको ये उनका जो भी विचारधारा है आपको समर्थन करना पड़ा, एक के बाद एक टेलीविजन चैनल में।
पर मैं पर मैंने मैंने सीएए पर उनका कभी भी राष्ट्रीय प्रवक्ता होते हुए पूर्ण समर्थन नहीं किया। मैं मान, मैं इसको मान के चला कि ये गलत है पार्टी के लिए। खैर, उसके बाद जब मैंने उनसे सार्वजनिक रूप से आग्रह किया तब भी वो नहीं माने। बाद में मैंने उनको दो पत्र लिखे और उन्होंने, क्योंकि वो एक पॉलिटिशियन तो हैं, उन्होंने देखा कि सीएए का पार्टी ने समर्थन तो कर दिया है, पर एक राष्ट्रीय स्तर पर उसके खिलाफ एक प्रतिक्रिया, युवा निकल गए हैं जो कह रहे हैं हम हिंदू हैं ना मुसलमान हैं, हम भारतीय हैं और हमें बांटने की ये मुहिम छोड़िए, आप शासन प्रशासन कीजिए, आर्थिक व्यवस्था को देखिए, रोजगार दीजिए, ये बांटने का काम आप कब से करने लगे?
उन्होंने देखा कि सड़क में युवाओं निकल गए। आपने ये भी कहा कि जनता दल यूनाइटेड भारतीय जनता पार्टी के साथ दिल्ली का विधानसभा चुनाव में एक साथ नहीं होना नहीं चाहिए, एक साथ आप, आपका गठबंधन होना नहीं चाहिए।
और फिर जी, तो जब जी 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 तो एनआरसी पर उन्होंने अपनी थोड़ी पोजीशन बदल के कही एनआरसी नहीं होगी। फिर उसी के बाद उन्हीं के मुख्य उप मुख्यमंत्री सुशील MODI जो BJP से है, वो यूनिलैटरली अनाउंस कर देते हैं कि एनपीआर होगा, जबकि सरकार कहती है एनपीआर पहला कदम है एनआरसी के लिए। तो मैंने उनको फिर खत लिखा, मैंने कहा आपने कहा है कि एनआरसी नहीं होगा, अब आपने यूनिलैटरली एनपीआर की डेट्स कैसे अनाउंस कर दी? उस पत्र का जवाब नहीं आया।
आप एक
फिर मैंने पत्र लिखा उनको, कई दफे हमारा पत्राचार हो,
और वो बोला कि आप जो भी हमने पत्र लिखा, हमने सोचा हम दोनों के बीच है, दो भी जो भी बातचीत हुआ एक तरह से कॉन्फिडेंशियल है इंफॉर्मेशन, और आप सबके सामने बता दिया।
क्योंकि मैं बताऊं क्यों बताया। मैंने कहा उनसे कि आज सबसे महत्वपूर्ण चीज है, खास तौर से आपके अपने कसौटी के हिसाब से, कि पार्टी में एक वैचारिक स्पष्टीकरण हो, आइडियोलॉजिकल क्लैरिटी। और उस संदर्भ में मुझे बताना पड़ा संकेत के द्वारा ही कि आपके मन में खुद BJP के प्रति संशय, डाउट, और कई बार आपने कंसर्न भी व्यक्त किया है कि BJP किस दिशा में किन नीतियों के साथ है जिनका हम समर्थन नहीं कर सकते। तो मैंने कहा अगर पार्टी जो विचारधारा पर आधारित है, अगर उसमें वैचारिक स्पष्टीकरण नहीं होगा तो ये गलत होगा। और इसके रहते आप वैचारिक स्पष्टीकरण करने के बजाय आप हमारा उनके साथ गठबंधन पहली बार BIHAR से बाहर हट करके दिल्ली में भी जा रहे हैं, इसके पहले सोचिए।
आप आप क्या समझते हैं आज का जो माहौल है हमारे देश में, और भारतीय जनता पार्टी आज नहीं, राष्ट्रीय स्वयंसेवक आज नहीं, पचास साल से सत्तर साल से हिंदू राष्ट्र की बात कर रहे हैं। आज MODI सरकार समझ रहे कि हम वही रास्ता में हम पहुंचने वाले हैं। आप क्या आज भी समझते हैं कि भारतवर्ष और भारतवर्ष का जो समाज है इसके लिए एक बहुत बड़ा एक खतरा है? ये आप जो कहेंगे, आज जो आप कहते हैं सांप्रदायिक शक्ति, आप क्या कहेंगे कि आज जो हिंदू समुदाय का एक बड़ा हिस्सा आज समझते हैं कि ये भारतवर्ष के हर सात व्यक्ति में एक व्यक्ति मुसलमान है, चौदह फीसदी के आसपास, रफली फोर्टीन परसेंट, ये एक तरह से हमारे खिलाफ है, हमारा शत्रु है, या इन लोग को अगर हिंदुस्तान में जी रहा जीना है तो ये दूसरा श्रेणी का नागरिक, सेकंड क्लास सिटीजन। और, और लोग भूल जाते हैं कि हाँ, इंडोनेशिया एक ही देश है जहाँ पे ज़्यादा मुसलमान है, भारतवर्ष में पाकिस्तान से भी ज़्यादा मुसलमान है।
देखिए,
और आप फारसी बात का उल्लेख किया, आखिरी चीज़, हिटलर के लिए जो यहूदी थे, जूस, एक एक फीसदी उनके जर्मनी का तीस का दशक का बात हो रहे है, आज हमारे देश में चौदह फीसदी लोग मुसलमान हैं। सो सो कॉल्ड कम्युनल सेंटिमेंट्स। अब आप क्या समझते हैं हमारे पूरा जो भारतवर्ष में जिस तरह से आज सांप्रदायिक शक्ति आगे बढ़ा, इसको रोक, रोकना बहुत जरूरी हो गया?
मैं समझता हूं कि भारत की एकता और अखंडता केवल और केवल भाईचारा, प्यार, मोहब्बत, सौहार्द से ही हो सकती है और हर मजहब और हर धर्म का सम्मान करने से हो सकती है। ये जो BJP की मुहिम है, आरएसएस की मुहिम है कि इस देश का हिंदूकरण किया जाए, वो तो न, न तो हिंदू ही धर्म और दर्शन के अनुकूल है, वो देश के हित के भी खिलाफ है। इस देश में सदा से कई धर्म और कई मजहब के लोग प्यार मोहब्बत से और भाईचारा के साथ रहते चले आए हैं और आज मुझे फिर से एक नई उम्मीद जागी है कि चाहे BJP ऐसी सांप्रदायिकता के साथ चलना चाहे, देश को हिंदू राष्ट्र बनाना चाहे, लोगों के बीच बंटवारा कराना चाहे, धर्म के आधार पर घृणा, हिंसा और द्वेष को बोना चाहे, मैं जानता हूं कि आज की जो युवा पीढ़ी है खास तौर से, वो उनके हाथ में संविधान है, उनके मुंह पर गांधी जी हैं और उनके हाथ उठते हैं अंबेडकर के लिए।
चलिए पवन जी, आने वाले भी आठ नौ महीना बाकी है BIHAR का <laughs> विधानसभा चुनाव में क्या होने वाले, क्या लग रहा है आप?
मुझे लगता है कि हम पुरजोर कोशिश करेंगे, और अभी मैं उसके बारे में विस्तार से नहीं बोलूंगा, कि जो सांप्रदायिक शक्तियां हैं, और JD(U) को मैं अब BJP का बी टीम मानता हूं, अलग पार्टी मानता ही नहीं हूं, पर जब तक BJP नीतीश जी के काम आ सकती है तभी तक नीतीश जी के लिए उसकी कोई अहमियत है, और वो काम इसलिए है कि सत्ता और मुख्यमंत्री की कुर्सी, उसके बाद BJP के भी उनके लिए कोई खास जगह नहीं है। खैर, जब तक है, हमको ये करना है कि भारत में ऐसी शक्तियों को फिर से हम मजबूत करें जो सांप्रदायिकता को पूरी तरह से हरा करके एक यूनाइटेड और सेकुलर देश बना सके।
पवन जी, आपके साथ Prashant Kishor को भी एक्सपेल किया गया, तो <laughs> आप तो Prashant Kishor को भी जानते हैं, लोग कहेंगे कि वो सचमुच क्या राजनी राजनेता है या एक तरह से पॉलिटिकल क्या कहते हैं कंसल्टेंट या, या राजनीतिक ठेकेदार है। एक समय MODI जी के साथ थे, फिर लालू जी के साथ, नवीन जी के पास थे, फिर जगन रेड्डी के साथ है, आज ममता बनर्जी के साथ है। उनका भी तो कोई राजनीति नहीं है, मगर नीतीश जी उनको वाइस प्रेसिडेंट बना दिया क्यों?
देखिए,
और आज अचानक उनको बोला कि भाई तुमको भी हटा रहा हूँ पार्टी से।
मैं बस इतना आपसे कहूंगा कि Prashant Kishor क्या हैं और उनकी राजनीतिक वर्ल्ड व्यू या व्यूज क्या हैं, यह सवाल आप उनसे पूछे, पर मैं इतना इतना जरूर कहना चाहूंगा, Prashant Kishor ने भी JD(U) से उन्हीं मुद्दों को उठाया जिसके वजह से आज मैं भी और वो भी निष्कासित हुए हैं।
ठीक है, मैं जरूर उनसे पूछूंगा।
उनकी भी लड़ाई, जहां तक मुझे समझ आई है, सांप्रदायिक ताकतों के खिलाफ है जो भारतीयों को धर्म के आधार पर बांटना चाहते हैं।
आप क्यों नीतीश जी के बात मानते हैं कि अमित शाह जी ने कहा कि उनको Prashant Kishor को ले जाओ, पार्टी में ले आओ, वाइस प्रेसिडेंट बना दे?
मैं आपसे आज कह सकता हूं सार्वजनिक रूप से कि 11 फरवरी को Prashant Kishor जो वैसे आपके लिए उनकी जो आईपैक टीम है काम कर रही है, जब दिल्ली के नतीजे आएंगे तो Prashant Kishor पटना में होंगे एक प्रेस वार्ता करते हुए, जहां जो सत्य और हकीकत है उसको पेश करेंगे। आप भी उसमें शामिल हो जाइए।
अच्छा, मेरा आखिरी सवाल, आप क्या करने वाले हैं? आप कौन सा पार्टी ज्वाइन कर रहे हैं? कोई कह रहे हैं आप आम आदमी पार्टी के पास चल जाए, कोई कहते हैं नहीं आप कांग्रेस पार्टी में जाएंगे। आप, आप क्या सोच रहे हैं आप?
देखिए, एक पुराना उर्दू एक की लाइन है, एक बार मौत आ जाए तो सांस ले लो। अभी तो मैं निष्कासित हुआ हूं, बहुत पुराना रिश्ता मेरा JD(U) से रहा है। मेरे मन में नीतीश जी के लिए निजी स्तर पर स्नेह है, पर नीतीश जी जो पॉलिटिशियन है वो मेरे नज़र में कम, कमजोर, घट गए, घट गए।
नहीं नहीं, देखिए, आप, आपने नीतीश जी के नी
इसलिए अभी मैं थोड़ा सा मूल्यांकन करना चाहता हूं और जब मैं अगला कदम लूंगा राजनीतिक क्षेत्र में, सही समय पे सही कारणों के लिए लूंगा और आपसे फिर रूबरू होऊंगा।
अच्छा, नहीं ऐसा है कि आपने कहा कि अभी भी आप एक व्यक्तिगत स्तर से आप NITISH KUMAR जी के साथ आपका कुछ नहीं है, स्नेह है।
स्नेह है।
आपने वो संकर्षण ठाकुर ने एक किताब भी लिखा है NITISH KUMAR जी के बारे में। उन्होंने कहा वो शादी करने के लिए तैयार नहीं था क्योंकि दहेज मांग रहे थे, अ, अ, जब तक उनका पिताजी कहा कि हम दहेज नहीं लेंगे। लालू प्रसाद जी के नौ बच्चे हैं, आठ बेटा, अ, फिर आठ बेटी, सॉरी, एक बेटा।
आठ बेटियां।
और एक तरह से लोग कहते हैं कि देखिए चारा घोटाले के बाद लालू जी एक तरह से उनका एक छवि है कि वो भ्रष्ट राजनेता है और NITISH KUMAR जी एकदम साफ सुथरा है, उसका आ, बेटा का संपत्ति उनसे ज़्यादा है। हाउ ट्रू इज ये, ये क्या सच है या क्या ये एक छवि है लोगों को दिखाने के लिए?
देखिए, I have no reason at the moment and I must be always fair, honest and objective to doubt Mr. Nitish Kumar's personal integrity as far as money or material goods are concerned. But I have every reason to believe, हर कारण है मेरे पास इस बात को कबूलने के लिए कि जहां तक आइडियोलॉजी, विचारधारा, राजनीतिक समझौते की बात है, उस पर NITISH KUMAR अब अपने ही कसौटी से गिर चुके हैं, उनके मापदंड बदल चुके हैं, वो वो इंसान नहीं रहे हैं जो वो समझते थे जब वो राजनीति में आए कि वो बनेंगे।
ठीक है, वक्त अभी ख़त्म हो गया। धन्यवाद Pawan ji, thank you very much. आपने एकदम बहुत ही अपने मन की बात आ, कहा। मैं प्रधानमंत्री मन की बात के बाद तो कोई सवाल नहीं उठा सकते। At least I could ask you a few questions. Thank you very much for coming to us और धन्यवाद।
Thank you very much, pleasure is mine.
देखते रहिए NewsClick.